So hi everyone, I am CA Yash Khandelwal and I hope you are doing good. So guys, finally ICAI ने अपने MCQs and case scenarios booklet for May and November 23 exams release कर दिए हैं। एंड अगर ICAI ने रिलीज किया है तो सॉल्व कौन कराएगा? भाई कराएगा ना। यस, तो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं MCQs booklet solution, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज्ड हैं कि सर इस बार MCQs जो आए हैं और पिछले बार के MCQs भी है तो हम कैसे सॉल्व करेंगे। तो सुन लो, ये एक बार मैं क्लियर कर देता हूँ, ठीक है। देखो ICAI ने इस बार 50 MCQs release किए हैं एंड 25 केस सिनेरियोज रिलीज किए हैं, ठीक है। पहली प्रायोरिटी होना चाहिए आपकी 50 MCQs, फिर 25 केस सिनेरियोज। सर ये कब लाओगे आप 25 केस सिनेरियोज का वीडियो? बेटा ये आ जाएगा आज से 4 टू 5 डेज के अंदर, ठीक है, विद कंप्लीट सॉल्यूशन, ठीक है। हमारे जो MCQs videos रहते हैं वो with complete solution and provision रहते हैं, प्रोविजन का एक्सप्लेनेशन भी अपन लेते हैं साथ में, ठीक है। फिर आएगा RTP के MCQs और MTP के MCQs। इतने MCQs पहले आप कर लो तो मोर देन सफिशिएंट है। पर आपको फोमो फील होगा क्योंकि सर पिछले बार MCQs 120 थे, है ना, और, अ, केस सिनेरियो जो थे वो 40 थे, इस बार कम हो गए हैं। तो जो बचे हुए MCQs and case scenarios पिछले बार के वो सॉल्व कैसे करेंगे सर, वो भी सॉल्व करवा दो ना। तो देखो पिछले बार के MCQs and case scenarios का वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड है यूट्यूब पे, बट आप ढूँढने जाओगे इसके अंदर से कि कौन से अभी नए हैं कौन से पुराने हैं तो बहुत दिक्कत होगी आपको। तो मैं क्या करूंगा, मैं इसमें से जो भी बचेंगे MCQs, ठीक है, जो भी हो जाएंगे वो खत्म हो जाएंगे, जो बचेंगे यूनिक वाले वो मैं आपको सॉल्व करवा दूंगा। बट ये वीडियो आएगा एकदम अप्रैल मिड में, ठीक है, उसके पहले इसको करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। इतना आप कर लो, मोर देन सफिशिएंट है, ठीक है, ओके, ठीक है, ओके भाई। देखो भाई आया, सब करा के जाएगा, ठीक है। तो let's start. And बेटा अगर वीडियो पे आए हो तो लाइक कर दो, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर दो, एंड अगर आपकी हेल्प हुई इस वीडियो से तो प्लीज अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना, उनको बहुत हेल्प होगी। I am telling you, पिछले बार के वीडियोस में बहुत सारे कमेंट्स हमको कि कितने बच्चों को कितनी हेल्प हुई है, ठीक है। तो ओके बेटा, let's start the video. देखो फर्स्ट क्वेश्चन है, Mister Rajesh and Mister Brijesh, resident individuals are due to receive rupees 13 lakhs each on 1/4/22 on maturity of life insurance policy taken on 31/3/12 and 1/4/12 respectively. The sum assured of which is rupees 10 lakh rupees. They have paid an annual premium of 1.1 lakh rupees each. Are provision of tax deducted at source attracted on maturity proceeds received by Mr. Rajesh and Mr. Brijesh. अब देखो लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी की मैच्योरिटी प्रोसीड्स पे टीडीएस एप्लीकेबल होता है सेक्शन 194 डीए वाला, राइट। 194 डीए में टीडीएस एप्लीकेबल होता है 5%, ठीक है, on income component. Income component कैसे निकालते हैं हम? Maturity proceeds minus premium paid till now, right. तो देखो यहाँ पे मैच्योरिटी प्रोसीड्स कितनी है, 13 लाख रुपीस, दोनों को मिलने वाला है, तो 13 लाख रुपीस मैच्योरिटी प्रोसीड्स है, और प्रीमियम कितना पे किया अपन ने, 1.1 लाख ईच हर साल, और ये पॉलिसी इशू हुई थी 31/3/12 और 1/4/12 को, तो हमने ऑलमोस्ट 10 लाख प्रीमियम पे कर दिया है। तो देखो Premium paid till now one lakh ten thousand into ten years कितना हो गया, इलेवन लाख हो गया। ओके, तो टीडीएस लग जाएगा आपका, अ, इनकम कंपोनेंट पे thirteen lakh minus eleven lakh which is two lakh, two lakh पे फाइव परसेंट, और दोनों को लग जाएगा, है ना, दोनों को लग जाएगा ना। आप बोलोगे हाँ सर दोनों को लग जाएगा, राइट, ठीक है। पर सर एक बात हमें समझ नहीं आ रही कि सर इसमें कुछ तो पॉइंट था सर, हमको याद नहीं आ रहा जो क्या पॉइंट था। देखो थर्टी वन थ्री ट्वेल्व को इशू हुई है मिस्टर राजेश की पॉलिसी, मतलब अगर राजेश की पॉलिसी थर्टी वन थ्री ट्वेल्व को इशू हुई है तो हमको चेक करना पड़ेगा कि प्रीमियम पेड अगर up to twenty percent of sum assured है सिंगल ईयर का तो हम क्या बोलते हैं, मैच्योरिटी एग्जेम्प्ट होती है। और वन फोर ट्वेल्व के बाद इशू हुई है तो हम क्या बोलते हैं, टेन परसेंट अगर तक के है प्रीमियम पेड तो एग्जेम्प्ट होता है। तो यहाँ पे थर्टी वन थ्री ट्वेल्व को इशू हो गई है राजेश की पॉलिसी, यही चेक कर रहे थे उन लोग। तो देखो राजेश का थर्ट, अ, टेन लाख सम अश्योर्ड है और वन पॉइंट वन लाख क्या है प्रीमियम, तो ट्वेंटी परसेंट से कम है क्या, यस, तो राजेश की मैच्योरिटी तो एग्जेम्प्ट हो गई। अब ब्रिजेश की देखते हैं, ब्रिजेश की इशू है वन फोर ट्वेल्व को, तो इसमें हमको टेन परसेंट चेक करना पड़ेगा, टेन परसेंट, तो टेन लाख का टेन परसेंट कितना होता है, वन लाख, पर यहाँ कितना है वन पॉइंट वन लाख, मतलब टेन परसेंट के ऊपर है, तो मैच्योरिटी एग्जेम्प्ट नहीं होगी। तो मिस्टर ब्रिजेश के हाथ में मैच्योरिटी टैक्सेबल होगी। क्या टैक्सेबल होगा, इनकम कंपोनेंट फाइव परसेंट पे, one and four D A, D A for दौलत, ठीक है, याद कराया था मैंने, ठीक है। तो five percent of thirteen minus eleven, two lakh, that is ten thousand rupees. देखो answer, no tax is deductible at source on maturity proceeds receivable by mister Rajesh, tax is deductible on maturity proceeds received by mister Brijesh and TDS is rupees ten thousand. ठीक है, ओके डन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा, ABC limited took on sub lease a building from Miss Janvi with effect from one seven twenty two on rent of twenty thousand per month. ठीक है, वन सेवन ट्वेंटी टू मतलब अप्रैल में जून नहीं लिया, नौ महीने के लिए लिया, मतलब ट्वेंटी थाउजेंड इंटू नाइन कितना हो गया, ट्वेंटी इंटू नाइन वन लाख एटी थाउजेंड। ठीक है, और it also took on hire a machinery from Miss Janvi with effect from one ten twenty two on hire of fifteen thousand per month. ठीक है, अब अक्टूबर से ही, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन फेब मार्च, तो छह महीने के लिए, तो कितना हो गया बेटा फिफ्टी फाइव थाउजेंड इंटू सिक्स, नहीं फिफ्टीन थाउजेंड इंटू सिक्स कितना हो गया, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, नहीं अक्टूबर नवंबर दिसंबर जैन फेब मार्च, है ना, तो कितना है ये fifteen thousand per month, right. तो फिफ्टीन थाउजेंड इंटू सिक्स कितना होता है बेटा, नाइन्टी थाउजेंड, राइट। तो कितना हो गया, वन एटी प्लस नाइन्टी हो गया।
Which of the following statements is correct with reference to ABC Limited liability deducted tax at source? ठीक है, assuming that 1 month's rent was received as security deposit which is refundable at the end of lease period. अब मुझे बताओ कि सर यहाँ पे एक 1 मंथ का रेंट भी है, किस पे? मशीनरी पे। मशीनरी पे कि इस पे? दोनों पे, दोनों पे 1 मंथ रेंट है जो रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट है। अब यहाँ पे दो तीन चीजें चेक की उन्होंने, रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट। अब दो चीजें चेक की इन लोगों ने। पहली बात देखो, मशीनरी का अलग एग्रीमेंट है और ये बिल्डिंग का अलग एग्रीमेंट है, तो दोनों मिला के, दोनों अलग-अलग 240 से कम हो रहे हैं, पर मिला के 140 के ऊपर हो रहे हैं, 240 के ऊपर हो रहे हैं क्या? यस, मिला के 240 के ऊपर हो रहे हैं, तो टीडीएस तो एप्लीकेबल होगा रेंट पे, ठीक है। दूसरी बात सर, यहाँ पे रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट दिया है, मुझे बताओ रिफंडेबल सिक्योरिटी डिपॉजिट पे टीडीएस लगता है क्या? नहीं लगता, ठीक है, नहीं लगता, ये भी चेक किया उन्होंने। थर्ड चीज एक और चेक किया उन्होंने, आपसे रेट चेक किया है, ठीक है। हमने बात की थी टीडीएस 194 आई में कटता है, रेंट, रेंट होता है, तो टीडीएस कितना कटता है? बिल्डिंग बड़ी होती है 10% और प्लांट मशीनरी छोटी होती है 2%, ठीक है। तो देखो बिल्डिंग पे 10% 180 पे और 2% 90 पे, ठीक है। रेंट एक्सक्लूडिंग सिक्योरिटी डिपॉजिट, क्यों? क्योंकि रिफंडेबल है, ठीक है, रिफंडेबल पे टीडीएस नॉट एप्लीकेबल, ठीक है। अगर नॉन रिफंडेबल डिपॉजिट होता तो, तो टीडीएस एप्लीकेबल होता, ठीक है। हम बेटा जो भी प्रोविजन जितने आएंगे सबका रिवीजन साथ में आज करेंगे इसी में, ठीक है। चलो, Mister Valish employed as manager with ABC Limited pays rent of 50,000 per month to his landlord. Which of the following statement is correct? अब आप टीडीएस चेक करोगे, 50,000 क्या होता है ये 194 आईबी में टीडीएस लग जाएगा क्या? 194 आईबी में टीडीएस लग जाएगा क्या? आप याद करोगे हाँ लग जाएगा, पर बेटा ध्यान दो कि 194 आईबी में अगर रेंट ग्रेटर देन 50,000 होता है तब टीडीएस एप्लीकेबल होता है। रेंट ग्रेटर देन 50,000, यहाँ पे रेंट एग्जैक्टली 50,000 है तो टीडीएस एप्लीकेबल नहीं होता है, ठीक है, ओके। तो Mister Valish is not liable to deduct tax at source. अब मिस्टर हरी इंटीरियर डेकोरेटर है, डिक्लेयरिंग प्रॉफिट अंडर 44 एडीए, ठीक है, मतलब 44 एडीए में प्रॉफिट डिक्लेयर करता है, ओके, मतलब हाईजैक में नहीं आता ये। And the earlier previous years. Mister Hari has to pay brokerage of 10 lakh to Mister Lal, a broker to buy residential house, and rupees 50 lakhs to Mister Shyam, a contractor for reconstruction of residential house. Are TDS provision attracted in the hands of Mister Hari in respect of about transaction? देखो 10 लाख पे किया प्लस 50 लाख पे किया, कितना किया? 60 लाख पे किया। अब हमने बात की थी 194M किसको एप्लीकेबल होता है? जो हाईजैक में कवर्ड नहीं होते। अब हाईजैक क्या होता है सर? हाईजैक वो लोग होते हैं जिनका या तो assessee other than individual HUF या फिर ऐसे इंडिविजुअल एचयूएफ जिनका लास्ट ईयर टर्नओवर बिजनेस में वन सीआर के ऊपर है या फिर ग्रॉस रिसीट प्रोफेशन में फिफ्टी लाख के ऊपर है। बट यहाँ देखो, यहाँ साफ साफ बोला है उनने कि फोर्टी फोर एडीए मतलब प्रोफेशन में फिफ्टी लाख से कम होगा तभी फोर्टी फोर एडीए एप्लीकेबल होता है। मतलब ये हाईजैक वाले लोग तो नहीं है। यहाँ पे एच आई जे ए सी में टीडीएस नहीं कटेगा, किस में कट सकता है फिर? तो सी जे और एच के पेमेंट्स में, कॉन्ट्रैक्ट जे और एच इनके पेमेंट्स में कट सकता है वन नाइन्टी फोर एम में, राइट। कहाँ कट सकता है? वन नाइन्टी फोर एम में। अब मुझे बताओ कि फिफ्टी लाख के ऊपर होता है तब कटता है इसमें फिर फाइव परसेंट पे, राइट। तो यहाँ पे फाइव परसेंट पे कट जाएगा, है ना। तो आंसर क्या है? No, TDS provisions are not attracted in the hands of mister Hari. हैं सर, यहाँ तो फिफ्टी लाख के ऊपर है, क्यों नहीं कट रहा टीडीएस? हम्म, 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 क्यों नहीं कट रहा? समझ नहीं आ रहा सर, समझ नहीं आ रहा, क्यों नहीं कट रहा यहाँ पर टीडीएस, बताओ सर। देखो बेटा, हमको जब लिमिट चेक करनी होती है ना फिफ्टी लाख की, तो हम पेई वाइज चेक करते हैं, ठीक है, हम पेई वाइज चेक करते हैं। तो पेई वाइज कितना है सर? एक को क्या है टेन लाख, एक को क्या है फिफ्टी लाख, किसी में भी फिफ्टी लाख के ऊपर नहीं है, इसलिए वन नाइन्टी फोर एम एप्लीकेबल ही नहीं होगा, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ बेटा आप गलती करोगे, जहाँ आप गलती करोगे मैं वहां पर बता दूंगा आपको, ठीक है। चलो, mister Sanjay, a salaried individual, pays brokerage of forty lakhs to mister Harish, a broker on five one twenty three, ठीक है। सैलरीड इंडिविजुअल है तो वन नाइन्टी फोर एम एप्लीकेबल होगा, पर पेमेंट कितना है फोर्टी लाख, तो नहीं होगा, नॉट एप्लीकेबल, ठीक है। उसके फादर मिस्टर हरी, उनने कितना पे किया, वो भी रिटायर्ड पेंशनर है, मतलब सैलरी वाले हैं, तो ये हाईजैक में नहीं आते, तो इन पे भी वन नाइन्टी फोर एम एप्लीकेबल हो सकता है, ठीक है। Makes contract payment of rupees fifteen lakhs, twenty five lakh and twelve lakh, कितना हो गया बेटा? Fifteen plus twenty five plus twelve, fifty two lakh. तो यहाँ पे वन नाइन्टी फोर एम एप्लीकेबल हो जाएगा। तो संजय केस में एप्लीकेबल नहीं है, पर मिस्टर हरि के केस में एप्लीकेबल है। सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। Kunal and company LLP engaged in manufacturing business withdrew from its bank account rupees one twenty five lakhs by cash, ठीक है। Each individual withdrawal does not exceed two lakh rupees, ठीक है। The purpose of withdrawal from bank was for buying agriculture produce being raw material required for manufacture for finished products by it. Kunal and company LLP always files returns of income before due date. तो बेटा ड्यू डेट के बाद रिटर्न फाइल करते हैं, तो यहाँ पे क्या होगा, टीडीएस, देखो टीडीएस एप्लीकेबल होगा वन नाइन्टी फोर एन में, कैश विड्रॉल हो रहा है वन करोड़ के ऊपर। सर ये जो विड्रॉ कर रहे हैं ये, अ, फॉर बाइंग एग्रीकल्चर प्रोड्यूस कर रहे हैं, फर्क पड़ता है कैसे? नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप मैन्युफैक्चरिंग के लिए कर रहे हो, ठीक है, ये कोई एक्सेप्शन नहीं इसमें, तो टीडीएस एप्लीकेबल हो जाएगा। कितना होगा वन नाइन्टी फोर एन पे टू परसेंट एक्सीडिंग वन करोड़, वन करोड़ के ओवर एंड अबव जितना भी अमाउंट होता है उस पर लगता है। यहाँ पे कितना है ट्वेंटी फाइव लाख है, तो ट्वेंटी फाइव लाख पे टू परसेंट दैट इज फिफ्टी थाउजेंड। देखो आंसर Tax of 50,000 is required to be deducted. ठीक है, ओके ओके सर। अब नेक्स्ट करते हैं the following details, the following are details of cash withdrawals from Canara Bank by Mister Ravish during the previous year 22-23, 16 lakh, 25, 55 lakh and 28 lakh. ठीक है, Mister Ravish has not filed his return of income for AY 2021, AY 21-22 and AY 22-23. अब हमने क्या बात किए थे, जिन तीन प्रीवियस ईयर की ड्यू डेट एक्सपायर हो गई है, अगर उन सालों के आपने रिटर्न फाइल नहीं किए हैं तो आपकी लिमिट कैश विड्रॉल की वन सी आर से ट्वेंटी लाख हो जाती है इन सेक्शन 194N। ठीक है, तो यहाँ पे टोटल अमाउंट कितना है, 99 लाख, 20 लाख के ऊपर कितना है 79 लाख, उस पर 2% लग जाएगा। 20 लाख टू 1 करोड़ यहाँ पे लगता है 2% टीडीएस और 1 करोड़ के ऊपर लगता है फाइव करोड़ टी-, 5% टीडीएस। ठीक है, तो 158 ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है बेटा, आप ये जब रिवीजन वीडियो देख रहे हैं, एमसीक्यू वीडियो, तो आई एम होपिंग कि आपने एक बार तो पढ़ा है, क्योंकि एक बार भी नहीं पढ़ा है तो ये नहीं बनेगा आपको। मैं रिविजन, जो प्रोविजन याद रिविजन करा सकता हूँ प्रोविजन का आपको, बट प्रोविजन फर्स्ट टाइम इस वीडियो में समझा नहीं सकता आपको। रिविजन जरूर करा रहा हूँ मैं, बट आपने पढ़ा ही नहीं आज तक तो नहीं बनेंगे MCQs आपको। ठीक है, Mister Ganesh is running a steel factory, turnover कितना है फाइनेंशियल ईयर 21-22 का 2.5 करोड़, मतलब पिछले साल का, मतलब पिछले साल 1 करोड़ से ऊपर है, मतलब हाईजैक एप्लीकेबल है। ओके, देखो इस बार का टर्नओवर दिया कोई काम का नहीं है। On 10/4/22 he availed consultant services from Delhi based chartered accountant, the consultancy fees amounted to 184। तो इस पर टीडीएस काटना पड़ेगा क्या? काटना पड़ेगा क्या? हाँ काटना पड़ेगा। काय में? देखो प्रोफेशनल को फीस हम काय में करते हैं, वन एट फोर जे में, जे फॉर जनहित, तो जे में काटना पड़ेगा 10% 184 पे, दैट इज 18,400। कब तक डिपॉजिट करना पड़ेगा? अप्रैल मंथ में काटा है तो नेक्स्ट मंथ के 7 तक। ठीक है, okay. Mister Harsh has to pay rupees 3 lakh on 3/3/23 to plan your trip, a travel agency for holiday package in Singapore and Malaysia for himself and his, his wife. He obtained a loan of rupees 10 lakhs for higher education of his son studying in Columbia University from SBI and remitted under LRS of RBI. The said sum, uh, sum through same, the same bank, SBI, which is also an authorized dealer. Is tax required to be collected at source from Mister Harsh by travel agency and the bank? ठीक है, ओके। तो बेटा बताओ यहाँ पे कि ये सेक्शन कौन सा है, two zero six C one G. इसमें क्या होता है, ओवरसीज टूर प्रोग्राम पैकेज पे 5% टीसीएस कलेक्ट होता है विदाउट एनी लिमिट, राइट। और जो अपन मनी रिमिट करते हैं इंडिया के बाहर ऑथराइज डीलर के थ्रू, उसमें रेमिटेंस पे टीसीएस कलेक्ट होता है 5% ओवर 7 लाख रुपीस। बट अगर रेमिटेंस है out of educational loan taken from financial institution, तो if loan is out of educational loan, sorry if remittance is out of educational loan, तो 0.5% लगता है 5% की जगह टीसीएस, राइट। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे क्या होगा, देखो 3 लाख उनने किया है प्रोग्राम पैकेज पे 3 लाख पे 5% लग जाएगा नॉर्मली। और यहाँ पर 10 लाख क्या एजुकेशन के लिए, तो 10 लाख में 7 लाख हट जाएगा और बचे हुए ओवर एंड अबाउट 3 लाख पे कितना लगता है, 0.5%। देखो आंसर, ट्रेवल एजेंसी 5% 3 लाख और S B I 0.5% 3 lakh. ठीक है, easy easy okay. Mister Mahesh engage in business of trading of car accessories. His turnover of financial year 21-22 and 2023 was 11.15 crores and 9.75 crores. पिछले साल का टर्नओवर कितना है, 11.5 करोड़। मतलब अगर ये बाय कर रहा है बंदा तो यहाँ पे 194 क्यू एप्लीकेबल हो जाएगा। ठीक है, XYZ Limited place an order for purchase of car accessories for 90 lakhs on 1/6/22. Mr. Mahesh delivered the order within 15 days of receipt of order and received the payment within 7 days from the date of delivery. Is Mr. Mahesh required to collect tax at source? अच्छा, यहाँ मिस्टर महेश क्या है, सेलर है और एक्स वाई जेड क्या है, बायर है। ठीक है, ठीक है। Is Mr. Mahesh required to collect tax at source on consideration received by him from XYZ Limited if turnover of XYZ Limited during the financial 21-22 was 15 crores? मतलब दो-, पिछले साल में दोनों का टर्नओवर 10 करोड़ के ऊपर है, बायर का भी सेलर का भी। ठीक है, पिछले साल में दोनों का टर्नओवर 10 करोड़ के ऊपर है, बायर का भी सेलर का भी। तो क्या होता है मुझे बताओ, इस केस में बायर टीडीएस कलेक्ट, डिडक्ट करता है, इस केस में बायर टीडीएस डिडक्ट करता है और सेलर को टीसीएस कलेक्ट करने की जरूरत नहीं पड़ती। तो वही पूछा यहाँ पे, क्या उसको टीसीएस कलेक्ट करना है क्या? नहीं, no, since XYZ Limited is liable to deduct tax at so, uh, sorry, tax under section 194Q। ठीक है, तो टीडीएस डिडक्ट करना पड़ेगा 194Q में, तो 2061H नहीं आएगा। सिंपल क्वेश्चन है। ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं अपन। Question number 11, in the course of search operation under section 132 in April 22, Mr. Hari makes a declaration under section 132(4) on the earning of income in respect of previous year 21-22 not disclosed in the books of account. Mr. Hari explains the manner in which income was derived and pays the tax together with interest in receipt of such income. However, he does not disclose such income in his return of income. तो पेनाल्टी कितनी लगेगी? पेनाल्टी यहाँ लगती है सेक्शन 271 ए बी में। कहाँ पे? सेक्शन 271 ए बी में। उसमें क्या होता है बेटा बताओ, 30% या फिर 60% लगती है। 30% कब लगती है? अगर अस्सी ने एडमिट कर लिया, एक्सप्लेन कर लिया nature and source of income, tax और इंटरेस्ट पे कर दिया और रिटर्न में डिस्क्लोज कर दिया। अगर इसमें से एक भी चीज़ नहीं किया, सब में एंड है देखो, अगर एक भी चीज़ नहीं किया तो कितना लगता है? 60%। अगर चारों चीज़ कर ली तो लगता है 30%। यहाँ पर उनने क्या किया, उनने ना, अ, रिटर्न में डिस्क्लोज नहीं किया, ठीक है, रिटर्न में डिस्क्लोज नहीं किया, तो क्या करेंगे हम? तो सर हमको 60% पेनाल्टी लगाना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? 60% पेनाल्टी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम पॉइंट पे, ठीक है।
मिस्टर एम के घर में सर्च चल रही थी, उसने एडमिट कर लिया 50 करोड़ एडिशनल सेल्स, ठीक है। While filing the return of income in response to notice under section 148, M did not declare the said income in the return of income. तो भाई अगर उसने दिखाया नहीं तो पेनाल्टी कितनी लगेगी? 50 करोड़ की इनकम है, 60% of undisclosed income that is 30 crore rupees, 50 crore का 30 करोड़, ठीक है, सिंपल सी बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी सेम पॉइंट पे, ठीक है। अब इसमें वही बोल रहा है कि मिस्टर आकाश के यहाँ भी सर्च हुई, ठीक है, उसके बाद उसने चारों चीज कर लिया, एक्सप्लेन भी कर दिया, एडमिट कर दिया, एक्सप्लेन कर लिया, इंटरेस्ट टैक्स पे कर दिया और डिस्क्लोज भी कर दिया। तो पेनाल्टी कितनी लगेगी? तो यहाँ कितनी लगेगी? यहाँ लगेगी 30%, ओके, है ना, ठीक है, ओके। अब यहाँ पे which of the following statements are correct in relation to power of income tax authority to collect information which may be useful for the purposes of income tax act 1961। अब यहाँ पे क्या है बेटा, power to collect information, power to collect information ये किस सेक्शन में आता है? सेक्शन 133 बी में आता है। 133 बी में मुझे बताओ 133 बी में क्या होता है? पावर टू कलेक्ट इन्फॉर्मेशन होता है। यहाँ पे हम बिजनेस प्लेस में जा सकते हैं, कब? ड्यूरिंग बिजनेस आवर्स, राइट। सिर्फ बिजनेस प्लेस में जा सकते हैं, हम घर वर में नहीं जा सकते इसमें। और यहाँ पे impounding of books of accounts नहीं कर सकते, राइट, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे जो दिया है वो 2 एंड 3 दिया है, जो कि गलत दिया है, ठीक है। 2 एंड 3 मतलब income tax अथॉरिटी में enter the place of business only during business hours, ये सही है, ठीक है। यहाँ पे लिखा है कि इम्पाउंड कर सकते हैं, ठीक है, पर सेक्शन 133 बी में इम्पाउंड नहीं कर सकते अपन। तो यहाँ पे आंसर 2 और 4 होना चाहिए, ठीक है, कैन नॉट इम्पाउंड। बट अब देखते हैं यहाँ पे आईसीआई ने आंसर गलत दिया है, आईसीआई को कोरिजेंडम इशू करता है तो अपन देख लेंगे। पर यहाँ पे आंसर क्या होना चाहिए बेटा, डी आंसर होना चाहिए। सी आईसीआई ने दिया है पर ये गलत है, डी आंसर होना चाहिए, राइट, ओके। क्वेश्चन 15, एओ ने क्या किया, साइबर कैफे सर्वे करने गया, नहीं क्या के लिए गया, at 1 A M in the night for purpose of collecting information, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दो बातें हैं, यहाँ पे देखो, यहाँ पे ना, यहाँ पे सिर्फ इनकम अथॉरिटी की मतलब कलेक्ट इन्फॉर्मेशन करने गया है, यहाँ पे क्या करने गया है, सिर्फ कलेक्ट इन्फॉर्मेशन। तो यहाँ पे क्या लगेगा 133 बी। पर यहाँ पे क्या लिखा है देखो, यहाँ पे पहले किया उसने सर्वेड, मतलब सर्वे किया है for the purpose of collecting information. अगर सर्वे किया है तो सर्वे में क्या लगता है, सेक्शन 133 ए, मतलब 133 ए बताओ, हम बिजनेस आवर्स जा सकते हैं बिजनेस प्लेस में, और अगर किसी और जगह जा रहे हैं तो आफ्टर सनराइज बिफोर सनसेट, ठीक है। और यहाँ पे इंपाउंडिंग कर सकते हैं फॉर 15 डेज, राइट। तो ये सर्वे करने गया है। अब ये वही वाला क्वेश्चन है कि भाई कैफे में रात को 1 बजे चला गया वो, तो तुमको तो पता है अगर बिजनेस आवर्स के अंदर आता है वो तो जा सकता है सिंपल। तो एओ एक्शन सही है और इंपाउंडिंग ऑफ बुक्स भी सही है, क्योंकि इंपाउंड कर सकता है for 15 days without any permission. और 15 डेज के अगर, अगर, अगर ऊपर इंपाउंड करना है तो क्या करना पड़ता है, परमिशन लेना पड़ता है, C I T, C, C C I T, D I T, D G I T plus their principal, right, okay. Sir आप ये सब जो बोल रहे हो प्रोविजंस, ये हमको याद नहीं आ रहे हैं। बेटा अगर याद नहीं आ रहे तो आपने पढ़ाई नहीं की अच्छे से, ठीक है। जो भी चैप्टर के याद नहीं आ रहा लिख लो अभी बाजू में, ठीक है। डरना, डरना नहीं है, डरना नहीं, डरा नहीं रहा हूँ, सॉरी सॉरी, डरा नहीं रहा हूँ बेटा। अगर याद नहीं आ रहे ना तो जो भी चैप्टर का प्रोविजन याद नहीं आ रहा ना, वहाँ बाजू में लिख लो अपने पास और उस प्रोविजन को जाके पढ़ लेना, या फिर मेरे रिविजन वीडियो सबके अवेलेबल है, देख लेना जाके, ठीक है। अगर आपने मेरे रिविजन वीडियो पूरे देखे हो तो इसमें से हर एक क्वेश्चन आपको बनना चाहिए, right. Okay, mister Ram born on 1/4/1963, 1/4/1963 मतलब 1/4/23 को कितने का हो रहा है वो 60 साल का। तो इस साल प्रीवियस ईयर 22-23 में 22-23 में 60 ईयर्स का मानेंगे उनको सीनियर सिटीजन। उनकी ग्रॉस टोटल इनकम है 290, मतलब 3 लाख से कम है सीनियर सिटीजन की, तो फिर रिटर्न फाइल की लाइबिलिटी नहीं आना चाहिए। पर उनने क्या किया देखो, उनने 10,000 पर मंथ का क्या किया, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे किए हैं और मेलबर्न घूमने गए हैं 1.2 लाख खर्चा करके, और बाकी उनके बेटे ने किया खर्चा, ठीक है। तो देखो ये तो खुद खर्चा नहीं किया 2 लाख से ऊपर फॉरेन ट्रेवल में, बट यहाँ पे इनने 1 लाख से ऊपर साल भर में इलेक्ट्रिसिटी बिल पे खर्चा किए। तो सेवेंथ प्रोविजो ऑफ सेक्शन 139(1 क्या बोलता है कि देखो अगर आपकी बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट के ऊपर इनकम नहीं है, पर आपने साल भर में क्या डिपॉजिट या विड्रॉ का 1 सीआर के ऊपर किया है, आपने इलेक्ट्रिसिटी बिल पे किया कितना 1 लाख के ऊपर, और फॉरेन ट्रेवल पे खर्चा किया 2 लाख के ऊपर, ठीक है, तो उस केस में क्या होता है, रिटर्न फाइल करना पड़ता है। तो यहाँ पे आपने 1 लाख के ऊपर इलेक्ट्रिसिटी बिल पे किया है, 10,000 per month is equal to into 12 120। तो आपको क्या करना पड़ेगा, आपको ना रिटर्न फाइल करना पड़ेगा, सिंपल सी बात, ठीक है। बेटा वो 1 करोड़ शायद विड्रॉ का है या डिपॉजिट का, आप देख लेना एक बार, ठीक है। मुझे एकदम से अभी क्लिक नहीं हो रहा है वीडियो रिकॉर्ड करते टाइम, आप देख लेना, ठीक है। इसमें 3 कंडीशन में जो 1 करोड़ वाला जो फर्स्ट कंडीशन है, ठीक है, ऐसा हो सकता है भाई, कोई भी इंसान भूल सकता है, मुझे बहुत दिन से पढ़ाया नहीं चैप्टर तो क्लिक नहीं हो रहा है अभी, ठीक है। A limited filed its return of income for AY 23-24 on 30 September 23. The return is selected for regular assessment under section 143(3). Time limit क्या है 143(2 की? तो 143(2 की टाइम लिमिट है 3 months from the end of FY in which ROI was filed. ROI file कब हुआ, किस फाइनेंशियल ईयर में? प्रीवियस ईयर 23-24 में, मतलब AY 23-24 में, मतलब फाइनेंशियल ईयर 23-24, प्रीवियस ईयर नहीं, सॉरी फाइनेंशियल ईयर 23-24। तो इसका एंड कब होता है? 31/3/24। यहां से 3 मंथ्स कब होते हैं? 36/24। देखो, ठीक है। Which of the following cannot be adjusted in computation of total income while processing return of income under 143(1)? 143(1 में क्या क्या आता है? अर्थमेटिकल एरर, ठीक है, ये तो आता है। इनकरेक्ट क्लेम ये भी आता है। Disallowance of expenditure indicated in audit report ये भी आता है, ठीक है। पर ये addition of income appearing in form 26 AS which has not been included in computing total income in the return, ये नहीं आता। तुमको बता दूं एक बात, ये तुमको दिख रहा नहीं आता ये तो, पर ना ये आज से 3-4 साल पहले आता था, ठीक है, अब नहीं आता ये। Okay, अब मिस्टर राजेश है aggrieved by an order pass by commissioner of income tax imposing penalty under section 270 A for under reporting of income. तो किसके पास जाए वो अपील लेके? मैंने आपको बताया था कि देखो अगर एओ लेवल के लिए, एओ लेवल के ऑर्डर्स है, एओ के ऑर्डर्स है और हमको अपील में जाना है तो अपन जाते हैं किसके पास? सीआईटी अपील्स के पास। बट अगर सीआईटी, सीसीआईटी, डीआईटी, डीजीआईटी इन लोग ने ऑर्डर पास किए हैं तो हमको जाना पड़ता है आईटैट के पास। सीआईटी अपील्स में जा सकते हैं अपन थर्टी डेज में, आईटैट के पास अपन जा सकते हैं सिक्सटी डेज में, राइट। देखो यहाँ पे इसको किसने किया है? सीआईटी ने, मतलब जाना पड़ेगा आईटैट के पास। ऑब्वियसली सीआईटी के ऑर्डर के अगेंस्ट अपन सीआईटी अपील्स के पास नहीं जा सकते, लॉजिकल, ठीक है। तो जाएँगे आईटैट में सिक्सटी डेज के अंदर, ठीक है, okay. Two seventy A penalties levied by CIT CCIT, जाना पड़ेगा आईटैट के पास, ठीक है। Which of the following orders is not appealable before commissioner appeals. देखो यहाँ पे कमिश्नर अपील्स सामने कौन से कौन से ऑर्डर अपीलेबल नहीं है, तो देखो आपको चारों ऑर्डर तो याद नहीं रहेंगे, पर यहाँ पे आप वो ऑर्डर ढूंढ सकते हो जो सीआईटी सीसीआईटी ने पास किया है, ठीक है। तो देखो an order pass by AO in pursuance of directions of DRP, ये हमने पढ़े हैं कि ये इसके अगेंस्ट अपन सीआईटी अपील्स के पास नहीं जा सकते। क्यों नहीं जा सकते? क्योंकि बेटा देखो लॉजिक बता दे रहा हूँ अभी रिविजन वीडियो में भी कि डीआरपी में कौन लोग होते हैं, सीआईटी सीसीआईटी लेवल ऑफिसर्स होते हैं डिस्प्यूट रेजोल्यूशन पैनल में, तो उसके अगेंस्ट अपन आईटीआर के पास जाना पड़ेगा, सीआईटी अपील्स के पास नहीं जा सकते, ठीक है। तो ये आंसर सी होगा इसका। देखो मिस्टर एक्स अग्रीव्ड है बाय ऑर्डर ऑफ एओ और मिस्टर वाई अग्रीव्ड है बाय ऑर्डर ऑफ डीजीआईटी। अब बताओ एओ के ऑर्डर के against CIT appeals thirty days, DGIT के ऑर्डर के against ITAT sixty days, simple. देखो आंसर, और इसमें थर्टी डेज, इसमें सिक्सटी डेज, खत्म आंसर, इजी है। क्वेश्चंस बहुत इजी है MCQs के, ठीक है। अब देखो assessment of Messrs E epsilon, sorry Messrs Epsilon Associates was made under section 143 on 28 December 23. The AO added 3 lakh being 30% of 10 lakh for non-deduction of tax at source and 4 lakh on account of unexplained investments. ठीक है। The assessee contested the addition on account of unexplained investment in appeal before commissioner appeals. तो अपील डिसाइड हो गई अगेंस्ट द असेसी, ठीक है। अब असेसी के पास रेमेडी क्या बची है? तो देखो तुमको पता होगा 263 एंड 154 में लगता है पार्शियल मर्जर एंड 264 में लगता है टोटल मर्जर। अगर एक मैटर के अगेंस्ट अपन जा चुके हैं अपील में तो दूसरे मैटर के अगेंस्ट अपन 264 तो नहीं कर सकते, पूरा ऑर्डर ही खत्म हो गया, पूरे ऑर्डर के अगेंस्ट अपन 264 नहीं कर सकते। बट अगर एक मैटर अपील में गया है तो दूसरे मैटर के अगेंस्ट 263 और 154 हो सकता है, ठीक है। तो एक तो अपील में गया है तो दूसरा मैटर के अगेंस्ट अपने पास क्या ऑप्शन है एसएससी के पास? डिपार्टमेंट कर सकता है उसका 263 दूसरे मैटर का, और अपन कर सकते हैं 154। तो बचा हुआ जो मैटर है अपन अप्लाई कर सकते हैं रेक्टिफिकेशन अंडर सेक्शन 154 में।
Obviously if it is a mistake apparent from record, बस और कुछ नहीं कर सकते, है ना। पहला मैटर तो अपील में चला गया, उस पर कुछ कर नहीं सकते। दूसरा मैटर जो बचा हुआ है उस पर अपन 154 कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि 154 में पार्शियल मर्जर अप्लाई होता है, right. Okay done. Sir Mister Mahesh is found to be owner of two gold chain of 50 grams each, value of which is 145 each, ठीक है, which are not recorded in books of accounts, ठीक है। अब ये क्या है बेटा, ये सेक्शन निकालना है अपने को 115 बीबीए में कितना टैक्स लगता है, 115 बीबीए में टैक्स कितना लगता है, अनडिस्क्लोज इनकम पे, अनअकाउंटेड इनकम पे कितना लगता है बताओ, कितना लगता है? 60% tax plus 25% surcharge plus 4% cess, 78% कितना लगता है? 78% लग जाएगा कि यहाँ पे? यस, टू नाइन, वन फोर्टी फाइव की एक चेन है, दो चेन कितने की होगी? 290 की, उस पर seven five, seventy eight percent, two twenty six, two hundred, right. देखो आंसर, राइट, ओके डन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। मिस्टर परेशान कर रही है ना, Mister Ganesh and Mister Rajesh resident Indians born on 1/7/1962 and 1/4/1943, मतलब ये क्या हो गया बेटा, ये हो गए 60 साल के, कौन? मिस्टर गणेश, और मिस्टर राजेश हो गए 80 ईयर्स के। इनकी बेसिक एग्जम्पशन कितनी हो गई? 3 लाख रुपीज। इनकी कितनी हो गई सर? 5 लाख रुपीज। दोनों ने रिटर्न फाइल नहीं किया, ठीक है, have not furnished the return of income. However, total income assessed in respect of such year under 144 is 8 lakhs and 5 lakhs. तो देखो किसकी, राजेश की 5 लैक्स है इनकम और उसका बेसिक एग्जम्पशन 5 लाख के ऊपर, 5 लाख की होता है। तो क्या होगा, इनको तो कोई टेंशन ही नहीं है, पेनाल्टी लेवेबल रहेगी नहीं, क्योंकि इनकी इनकम टैक्सेबल थी नहीं, 5 लाख के अंदर ही थी, 5 लाख ही थी, ठीक है। अब मिस्टर गणेश जो है उनकी इनकम कितनी, 8 लाख रुपीज है, ठीक है, और उनका बेसिक एग्जम्पशन कितना है, 3 लाख रुपीज। तो इनकी इनकम बेसिक एग्जम्पशन के ऊपर है, फिर भी इन्होंने रिटर्न फाइल नहीं किया। तो यहाँ पे सेक्शन 270 ए में अंडर रिपोर्टिंग की पेनाल्टी लगती है, राइट, 270 ए में। अच्छा सर, तो मुझे बताओ कैसे निकालते हैं अपन? अपन निकालते हैं tax on 8 lakh which is equal to 72,800। अभी देखो जो भी कैलकुलेशन वाला क्वेश्चन है ना, अभी पॉज करो और कैलकुलेटर में कैलकुलेट करो इसका टैक्स, ठीक है। और पेनाल्टी कितनी लगती है, 50% ऑफ टैक्स, तो 50% ऑफ 72,800 दैट इज 36,400, ये लग जाएगा, ठीक है। अच्छा इसमें एक बात ध्यान रखना कि कोई किसी ने पूछा कि इस केस में मिस्टर गणेश की अंडर रिपोर्टेड इनकम कितनी है, तो आप क्या बोलोगे, यहाँ पे 8 lakh minus 3 lakh that is equal to 5 lakh is his under reported income, right. ये बात मत भूलना भाई।
ठीक है। पेनाल्टीज का लेक्चर ऑलरेडी अपलोडेड है मेरा पुराना वाला, वो देख सकते हो, बाकी इस बार भी डालूंगा मैं, ठीक है। चलो, Dinesh, a resident individual of age 47 years, उन्होंने रिटर्न फाइल नहीं किया अपना, ठीक है। उनकी इनकम एज पर 144 कितनी है, 18 लाख रुपीस, तो पेनाल्टी लगेगी क्या? यस, कितनी? पहले टैक्स निकालो 18 लाख पे, कितना आएगा? 112,500 plus 30% of 8 lakh plus 4% cess, that is equal to 366,600। Penalty कितनी होगी? 50% ऑफ 366,600, that is 183,300। देखो आंसर। अब रुको, आप रुको, यहाँ पॉज करो और कैलकुलेटर पे कैलकुलेट करो पहले, ठीक है, करो, पॉज नहीं किया आपने, करो और करो सॉल्व, ठीक है। अब mister X made a FD of 12,000 with an NBFC on 1/4/22 in cash, cash में किया, ठीक है। Thereafter he made another fixed deposit of 7,500 with same NBFC by bearer cheque. कितना हो गया? 12,000 प्लस 7,500, nineteen five thousand, nineteen thousand five hundred. काय में हो गया? कैश या बेरर चेक में। और जो बचो 8,000 है उसने फिर से किया, पर ये किया अकाउंट पे चेक से। अब सर कैश या बेरर चेक में 20,000 के ऊपर हुआ क्या? नहीं, तो अपने को पेनाल्टी आएगी क्या? 271D की पेनाल्टी अट्रैक्ट नहीं होगी। अब सर यहाँ पे पेनाल्टी कौन सी लगती है, कैसे याद रखते हैं? तो देखो याद कराया था मैंने, 269 S S S T T, S S S T T, ना लेने का, ना लेने का, ना देने का, 20,000, 2 लाख 20,000, ठीक है। फिर से बोल रहा हूँ, 269 S S S T T, ना लेने का, ना लेने का, ना देने का, ठीक है, ना लेने का, ना लेने का, ना देने का, S S S T T 20,000, 2 lakh 20,000। अब देने का 20,000 है, ठीक है। अब ये तो डिसअलाउंस का सेक्शन है, ठीक है। इसके बाद पेनाल्टी क्या में लगती है? तो S S S T T और पेनाल्टी लगती है डी डी ए ई, ठीक है, S S S T T D D A E, right, okay. तो पेनाल्टी अट्रैक्ट नहीं होगी, ओके ओके, चलो ठीक है। और ये डी किसके हाथ में पूछ रहा है पेनाल्टी? सर ये एनबीएफसी के हाथ में पूछ रहा है, ठीक है, क्योंकि डी में लेने की पेनाल्टी लगती है ना, तो एनबीएफसी के बारे में पूछ रहा है, ठीक है, तो नहीं लगेगी। X Y Limited has failed to report an international transaction entered into with PQR Inc, which is a specified foreign company, ठीक है, what would be the penalty? देखो अगर आपने फेलियर टू रिपोर्ट किया है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन, तो पहली पेनाल्टी आपको लगती है 2%, ठीक है, और साथ में क्या मानते हैं उसको, उसको हम मिस रिपोर्टिंग भी मानते हैं। मिस रिपोर्टिंग बोले तो 200% ऑफ टैक्स। तो देखो दो लगेगी, एक तो 2% of value of international transaction plus 200% of tax on under reported income, both A and C, ठीक है, ओके डन सर। अब नेक्स्ट करते हैं, Question 28, Mister Vyomesh, a non-resident individual aged 61 years, has not furnished his return of income for AY 23-24. However, the total income assessed in respect of such year is rupees 13 lakh rupees under section 144. तो पेनाल्टी कितनी लगेगी? अब यहाँ पे ने सिर्फ एक चीज़ चेक की, क्या चीज़? देखो ये एनआर है और सीनियर सिटीजन है, तो आपको जब टैक्स निकालना रहेगा, ठीक है, तो कितना आएगा? बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट 2.5 लाख आएगी, ना कि 3 लाख। आप लोग जल्दी जल्दी में क्या करोगे, आप देखोगे 61 ईयर्स के ऊपर है तो आप क्या कर दोगे, 3 लाख लगा दोगे बेसिक एग्जेम्पशन लिमिट। नहीं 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 नहीं, 2.5 लाख लगेगी क्योंकि एनआर है, ठीक है। तो देखो अब 13 लाख पर टैक्स निकालो, कितना आएगा, टू टेन सिक्स हंड्रेड निकालो, अभी पॉज करो निकालो, उस पर 50% पेनाल्टी, ठीक है। अब यहाँ पे कहीं पे भी दिया नहीं है कि, अ, अंडर रिपोर्टिंग है मिस रिपोर्टिंग है। अगर दिया नहीं है कि अंडर रिपोर्टिंग है मिस रिपोर्टिंग है तो अपन क्या मानना है, अंडर रिपोर्टिंग मान के 50% पेनाल्टी निकालना पड़ता है। अगर वहां पे दिया है साफ साफ कि it is on the account of miss reporting, तो अपन क्या करेंगे, 200% ऑफ टैक्स निकालेंगे, ठीक है। In the case of MCQs, अगर आपको पेपर में क्वेश्चन आया, थियरी क्वेश्चन, तो आप दोनों निकाल के आना, 50% अगर अंडर रिपोर्टिंग है, अगर ये मिस रिपोर्टिंग होगा तो इस पे 200% ऑफ टैक्स लगेगा। ये दोनों निकाल के आना अगर थियरी पेपर आएगा तो, थियरी में आएगा तो, ठीक है। अब question number 29, X limited, a domestic company not opting for provision of section 115 B double A, has total income of 10 crore 1 lakh. The gross receipts of previous year 2021 is 260 crores, मतलब 400 करोड़ से कम, मतलब 25% टैक्स, राइट। तो टैक्स लायबिलिटी निकालना है अपने को। देखो 10 करोड़ 1 लाख आया, मतलब एमआर का कॉन्सेप्ट आने वाला है, क्या? मार्जिन रिलीफ। कैसे निकालते हैं हम? देखो मैंने बहुत ही ईजी बनाया है यहाँ पे। क्या करना है आपको पता है, क्या करना पड़ता है जब भी मार्जिनल रिलीफ आता है तो अपन क्या करते हैं, जो वो मार्जिनल इनकम रहती है ना, जैसे 10 करोड़ है यहाँ पे, यहाँ पे कितनी है 10 करोड़ 1 लाख है, तो आपकी मार्जिनल इनकम कितनी रही 1 लाख की, और जो इनकम जिस पे टैक्स निकालना पड़ेगा अपने को वो 10 करोड़ रहेगा। अपन क्या बोलते हैं, जो ऊपर की इनकम पे एक्स्ट्रा टैक्स आ रहा है वो हम नहीं देंगे, आप ऊपर की इनकम रख लो। हम ये करते हैं हमेशा, ध्यान से सुनना, हम क्या करते हैं, हम 10 करोड़ पर टैक्स निकालते हैं, ठीक है, और जो बची हुई इनकम है वो पे कर देते हैं, ऐसे करते हैं। देखो मैंने वैसे ही कर दिया डायरेक्टली, टैक्स ऑन 10 करोड़ निकाला, ठीक है, फिर उसमें सरचार्ज, सरचार्ज ऐड किया 7%, ठीक है, और अपन क्या करेंगे, बस इनकम ओवर 10 करोड़ 1 लाख और पे कर देंगे। हम क्या बोलेंगे, ऊपर वाला टैक्स पे नहीं करना हमको, हमको देखो क्योंकि क्या होगा, 10 करोड़ 1 लाख हुई इनकम तो सरचार्ज 12% लग जाएगा, ठीक है, फिर वो मार्जिन रिलीफ निकालेंगे, वो सब नहीं करना अपने को। एक्चुअली आखिरी में टैक्स पेबल कितना आने वाला है, 10 करोड़ पर टैक्स निकाल लो प्लस सरचार्ज निकाल लो, राइट राइट, और उस पर जो इनकम अबव, uh, 10 करोड़ है वो ऐड कर दो, बस उस पर 4% सेस लगा दो, तो 271.24 आ जाएगा, 279.24। देखो आंसर है।
ठीक है, सेम क्वेश्चन बाद में फिर से हुआ। तो देखो यहाँ पे पर मैंने बहुत ही शॉर्टकट में किया है, आप लोग पूरा भी कर सकते हो। पहले आप टैक्स निकालो 10 करोड़ 1 लाख पे, फिर निकालो टैक्स 10 करोड़ पे, ठीक है, फिर जो डिफरेंस आया वो बोलोगे आप कि इतना तो पे नहीं करेंगे हम, सिर्फ 1 लाख पे करेंगे, तो बचा हुआ क्या आएगा, मार्जिनल रिलीफ आएगा, ठीक है। पर यहाँ पे क्वेश्चन में कहीं पे भी मार्जिनल रिलीफ के बारे में नहीं पूछा है, इसलिए अपन वो कर ही नहीं रहे, इसलिए अपन वो कर ही नहीं रहे। अपन क्या कर रहे हैं, डायरेक्टली कर रहे हैं। देखो इस पे भी 10 करोड़ 2 लाख इनकम है, ठीक है, और प्रीवियस ईयर 20-21 का टर्नओवर 410 करोड़ है, मतलब क्या, मतलब 30% टैक्स। तो देखो अपन निकाला tax on 10 crore 30 lakh a 3 crore plus 7% surcharge plus income over 10 crore, वो ऐड कर दिया अपन ने, प्लस 4% सेस ऐड कर दिया, डायरेक्टली आंसर आ गया, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हो और आप जो भी ट्रेडिशनल मेथड है उससे भी सॉल्व कर सकते हो। इजी क्वेश्चन है, मुझे कराने की जरूरत नहीं है, पर ये इजी है। अगर आपको एमआर पूछता तो आपको पूरा करना ही पड़ता, बट यहाँ पे एमआर पूछा ही नहीं है, यहाँ पे अंत में टैक्स पेबल पूछा है, तो मैंने वही कर दिया, ठीक है। A limited Indian company bought back its listed shares from its shareholders and B private limited an Indian company bought back its unlisted shares. Buy back पे टैक्स लगता है सेक्शन 115 क्यू ए में in hands of domestic company. कितना लगता है tax on buy back? 20% plus 12% plus 4% on distributed income, which is equal to 23.296%, section 115 QA. Sir domestic company होना चाहिए, लिस्टेड हो अनलिस्टेड हो फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। और शेयर होल्डर्स के हाथ में एग्जेम्प्ट होता है। देखो additional income tax at 23.296% of distributed income is leviable in the hands of A Limited and B Private Limited. Income arising to shareholders is exempt. ठीक है, ओके। गामा लिमिटेड ने डिस्ट्रीब्यूट किया है dividend of 130 lakhs to its shareholders, ठीक है, ड्यूरिंग फाइनेंशियल ईयर 2023 उन्होंने रिसीव हुआ 108 lakh net of TDS dividend from domestic companies and 30 lakhs from foreign company. तो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कितना किया, देखो 130 लाख किया। डिविडेंड रिसीव कितना है 108 लाख है नेट ऑफ टीडीएस, मतलब ग्रॉस कितना है 108 बाय 19 टू 100, दैट इज 120 लैक्स, और 30 लैक्स मिला है फॉरेन कंपनी से। सर डिविडेंड किससे भी मिला हो इसमें इंक्लूड करते हैं अपन एटीएम के फॉर्मूले में, तो 150 लाख अपने को डिविडेंड रिसीव्ड है, ठीक है। तो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूट कितना है 130 लाख और डिविडेंड रिसीव्ड कितना है 150 लैक्स। तो एटीएम में डिडक्शन किसका मिलता है, which ever is lower, which ever is lower का डिडक्शन मिलता है, तो हम दे देंगे और 130 लाख का डिडक्शन हम दे देंगे, बस। ओके, ठीक है।
अब two tonnage tax companies X limited and Y limited are amalgamated to form a new company, new tonnage company Z limited, a qualifying company, and the option for tonnage tax scheme has an unexpired period of 8 years. X का और Y का है 6 इयर्स का, तो कितने साल का मिलेगा इनको? तो अपन ये कहीं पढ़े नहीं हो आज तक तो यहाँ पढ़ लो कि जब भी दो टनेज कंपनी अमलगमेट होती है तो जो पीरियड मिलता है, जिसके पास ज़्यादा पीरियड होता है ना, वो कंटिन्यू होता है अमलगमेटेड कंपनी केस में। मतलब देखो यहाँ पे एक्स के पास 6 इयर्स है, वाई के पास 8 इयर्स है, तो अपन क्या करेंगे, 8 इयर्स के लिए मिलेगा। जो अमलगमेटेड कंपनी रहेगी ना, न्यू शिपिंग कंपनी, उसको 8 इयर्स के लिए पूरा अनएक्सपायर्ड पीरियड मिलेगा। जिस कंपनी के पास ज़्यादा पीरियड रहता है वो कंटिन्यू होता है, ठीक है। अब मिस्टर हरी है, उनकी इनकम 52 लाख की under PGBP. One of his businesses is eligible for deduction at 100% of profits under section 80IA for AY 23-24. The profit from such business included in the business income is 35 lakh rupees. What is tax payable? तो देखो 52 लाख की इनकम है, डिडक्शन मिलता है 80IA का 35 लाख का, तो बचा कितना, 17 लाख। इस पे निकालो टैक्स, ठीक है, मिस्टर हरी के नाम हाथ में टैक्स निकालो, ये आएगा आपका 335,400। निकालो, पॉज करो, निकालो, पॉज करो, निकालो, ठीक है। इसके बाद हमको क्या करना पड़ेगा बेटा, यहाँ पे 80IA में डिडक्शन है तो आपको एएमटी कैलकुलेट करना पड़ेगा, राइट राइट, ठीक है। तो 17 लाख पे 35 लाख ऐड कर दो, 52 लाख आ जाएगी आपकी एटीआई। इस पे निकालोगे आप 18.5% और 52 lakh which will be equal to 110530, ठीक है। तो एएमटी रेट कितना होगा बेटा, 110530, और एएमटी रेट होगा 110530 minus 335,400, that is 765,130, ठीक है। ओके, डन है, डन है, सिंपल है, ठीक है। In the previous year 2023, Mr. Ganguly, a resident individual aged 60 years, earned an income from profession rupees one lakh forty-five thousand, winning from card games 150 gross. He has also interest of 40,000 on FD with banks and now 9,000 on saving accounts with bank. ठीक है, कितने सिक्सटी ईयर्स, 60 ईयर्स के, मतलब सीनियर सिटीजन है, मतलब इनको एटी टी टी ए तो मिलेगा, एटी टी टी भी मिल जाएगा, टी टी ए नहीं मिलेगा, टी टी भी मिल जाएगा, ठीक है। He deposited one lakh fifty thousand in PPF. What is total income of Mister Ganguly? ठीक है, उन्होंने 115 BSc opt नहीं किया है, ठीक है। पीजीपी कितनी है, 145, आईएफएस कितनी है, winnings 150, FD interest 40,000, saving bank interest 9,000, GTI कितना हुआ 344। बेटा एटी टी टी बी में आपको सी प्लस डी 49,000 मिल जाएगा पूरा, राइट, और पीपीएफ का मिल जाएगा 150, राइट। तो इनकम हो जाएगी आपकी 145, आंसर 145। ओ हो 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 हो, यहाँ तो 150 आंसर है, अरे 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 ये कैसे हुआ, यहाँ तो 150 आंसर है, ये कैसे हुआ सर?
सर उम, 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 क्या होगा सर यहाँ पे? देखो यहाँ पर छुपा के रखे छोटा सा, इसको लेके आओ इधर, थोड़ा बड़ा करो, ज़्यादा बड़ा तो नहीं हो गया? नहीं, ठीक है। क्या हुआ ना, देखो आपकी IFoS की इनकम पे आपको चैप्टर 6 से डिडक्शन नहीं मिलेगा। क्यों? क्योंकि विनिंग की इनकम है, विनिंग की इनकम है। तो आपके पास ये दोनों इनकम तो खत्म हो गई एटीटीटीबी में, बची कौन सी? 145 की पीजीबीपी इनकम और IFoS विनिंग्स की 150। तो आपको मैक्सिमम डिडक्शन जो पीपीएफ का मिल सकता है वो कितना मिल सकता है? 145। तो यहाँ पे पीपीएफ का डिडक्शन मिलेगा 145 और आपकी इनकम कितनी होगी? 150। सीधे एग्जाम में आता है क्वेश्चन, तो आप में से 92% लोग, 95% लोग क्या करके आते हैं? 145 इनकम करके आते हैं, क्योंकि याद ही नहीं रहता अपने को, बहुत जल्दी में रहते हैं अपन, ठीक है। 150 आ गया आंसर, राइट। चलो, during the previous year 22-23 Help Aid Charitable Trust registered under section 12AB received donation of rupees 80 lakhs, out of which 10 lakhs were corpus donation which were deposited in post office saving bank account and 20 lakhs were anonymous donations. The trust applied 40 lakh towards its object for previous year 22-23. Tax liability trust की कितनी आएगी? तो देखो कितना टोटल 80 लाख रुपीस मिला है, 10 लाख कॉर्पस है, 10 लाख हटा दो, कितना बचा? 70 लाख। उसमें 20 लाख क्या है? एनोनिमस है, 20 लाख भी हटा दो, कितना बचा? 50 लाख रुपीस। अब एनोनिमस पूरा क्या 115 बीबीसी में टैक्सेबल होता है क्या? नहीं, उसमें से कुछ माइनस करते हैं अपन। क्या माइनस करते हैं? 5% ऑफ टोटल डोनेशन और 1 लाख विच एवर इज हायर। अब 5% कितना है टोटल डोनेशन का? 80 लाख का, 4 लाख, तो अपन 4 लाख माइनस करेंगे तो 20 लाख में से आप 4 लाख माइनस करके बचा हुआ 16 लाख टैक्सेबल करोगे 115 बीबीसी में, और जो बचा हुआ 4 लाख है वो ऐड कर दोगे नॉर्मल इनकम में, 50 प्लस 4 54 लाख, इसमें फिफ्टी वन, फिफ्टीन परसेंट हटाओ, बचा 45.9 लाख। फिर उसमें आपने अप्लाई कितना किया? 40 लाख अप्लाई किया है, 40 लाख माइनस कर दो, कितना बचा? 5.9 लाख। इस इनकम पे नॉर्मल टैक्स रेट्स पे टैक्स लगेगा, ठीक है, which will be equal to 30,500। And जो 16 लाख की इनकम है इस पे लगेगा 115 बीबीसी एट 30%, कितना हुआ? फोर थर्टी, ए, four eighty, four eighty plus thirty thousand five hundred will be equal to five ten five hundred plus four percent cess will be equal to five thirty nine twenty. अब जल्दी से बेटा एक काम करो, इजी क्वेश्चन है, पॉज करो, कैलकुलेटर में कैलकुलेट कर लो, ठीक है, ओके।
For the previous year ended 31/3/23, a public charitable trust registered under section 12AB derived income of 10 lakhs from properties held under trust, ठीक है, and 15 lakhs being voluntary contributions from public, out of which 8 lakhs was applied for charitable purpose and 4 lakh towards repayment of loan for construction of orphanage. The amount of 4 lakh was not claimed as application in any earlier previous year. Basically यहाँ पे क्या चेक कर रहा है कि अपन रीपेमेंट करते हैं तो अप्लाइड मानते हैं उसको, इतना सा चेक किया बस। 25 में से 15% माइनस कर दो पहले, बचा ये, इसमें 8 लाख अप्लाइड और 4 लाख रिपेमेंट, बचा कितना 9.25 lakh. Answer, easy question, very easy question, ठीक है। केस में उसमें और अच्छे क्वेश्चन है, MCQ थोड़े से फिर भी ईजी है, ठीक है। Kamala charitable trust registered under section 12AB, having its main object as medical relief, earned income of 2 lakhs as interest on bonds issued by local authority and agricultural income of 4 lakhs during previous year 2023. Which of the following statement is correct? अब देखो, जो ये interest bonds issued by local authorities पे जो इंटरेस्ट होता है, ये एग्जाम्प्ट होता है सेक्शन 10-15 पे। किसमें एग्जाम्प्ट होता है? 10-15 में। और हमने पढ़ा है कि अगर हम सेक्शन 11-12 के एग्जाम्पशन क्लेम कर रहे हैं तो हमको सेक्शन 10 के कोई भी एग्जाम्पशन नहीं मिलते, बस दो एक्सेप्शन है उसमें, कौन से कौन से? सेक्शन 10(1 एंड 10(23C। तो 10(1 क्या है? एग्रीकल्चर इनकम। तो इस केस में ट्रस्ट को एग्रीकल्चर इनकम का डिडक्शन एग्जेम्पशन मिल जाएगा, बट जो लोकल अथॉरिटी के इंटरेस्ट है बॉन्ड्स पे उसका एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा। सिंपल। देखो बेटा क्वेश्चन बहुत ईजी, इसलिए मैं नॉर्मल स्पीड में चल रहा हूँ, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं 40। During the previous year 2023, Sarvasena, a charitable trust, Sarvaseva, a charitable trust, made voluntary contribution not being corpus donations to another charitable trust registered under section 12AB out of its current year income derived from property held under trust. चलता है क्या? हाँ चलता है। An educational institution referred to in 1023C6 out of its current year income derived from property held under trust. चलता है, कोई दिक्कत नहीं है। Another charitable trust registered under section 12AB out of accumulated income of trust. चलेगा क्या? नहीं, अपन ने accumulated income से वो क्या पेमेंट डोनेशन नहीं चलेगा, तो सिर्फ 1 एंड 2 चलेगा, ठीक है। What would be your answer to question 40 above had the voluntary contribution to said trust institution been in the form of corpus donation? अरे कॉर्पस डोनेशन करोगे तो कुछ भी अलाउड नहीं रहेगा, नन ऑफ द अबव, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा रीट के बारे में। A REIT has distributed 2 crore of its un, to its unit holders which comprises of these incomes. अब मेरी बात ध्यान से सुन लो एक बार, रीट के बारे में रिवाइज कर लेते हैं। रीट के हाथ में कौन सी इनकम टैक्सेबल होती है, बात करते हैं। सर यूनिट होल्डर्स के हाथ में तीन इनकम टैक्सेबल होती है, कौन सी कौन सी? Interest, dividend and rent from REIT. Interest, dividend from SPV and rent from REIT. ये तीन इनकम यूनिट होल्डर्स के हाथ में टैक्सेबल होती है और, अ, बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में बाकी सारी इनकम टैक्सेबल होती है। तो देखो यहाँ पे क्या कर दिया है, rent, interest from SPV, dividend from SPV, ठीक है। अब ध्यान रखना ये इंटरेस्ट और डिविडेंड एसपीवी से होना चाहिए, तभी ये जाएगा यूनिट होल्डर्स के हाथ में। अगर ये इंटरेस्ट कहीं और से आया है तो वो एस, अ, इसके हाथ में नहीं जाएगा, शेयर होल्डर के हाथ में, सॉरी शेयर होल्डर बोल रहा हूँ, यूनिट होल्डर के हाथ में, वो बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में ही टैक्सेबल हो जाएगा फिर, ठीक है। तो देखो रेंट इनकम, इंटरेस्ट, डिविडेंड, ये तीनों जाएगा यूनिट होल्डर्स के हाथ में, और कैपिटल गेन ये जाएगा बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में, ठीक है। अब डिविडेंड की बात आती है, डिविडेंड में दो चीजें होती है। अगर एसपीवी ने टैक्स पे किया है under section one one five B double A, अगर एसपीवी ने टैक्स पे किया है under section one one five B double A तो डिविडेंड टैक्सेबल होता है यूनिट होल्डर्स के हाथ में। बट अगर एसपीवी ने टैक्स पे किया नॉर्मल टैक्स रेट्स में तो डिविडेंड एग्जेम्प्ट होता है यूनिट होल्डर्स के हाथ में। बिजनेस ट्रस्ट के हाथ में तो वैसे भी एग्जेम्प्ट होता है, ठीक है। वो क्या उसके हाथ में क्या होता है, पास थ्रू स्टेटस मिलता है उसको, ठीक है, ओके। देखो इसका आंसर क्या है, फोर एंड फाइव अबव है, पूरा नहीं पढ़ रहे अपन, इजी आंसर है। Only income referred to in four is taxable in the hands of REIT, income referred to in one and two is taxable in the hands of unit holders, और income referred to in three above is exempt both in the hands of REIT and unit holders. क्यों? क्योंकि देखो एसपीवी ने क्या किया है, इन्होंने ऑप्ट नहीं किया है one five B double A, opt नहीं किया है मतलब नॉर्मल टैक्स रेट्स पे टैक्स पे किया है, मतलब डिविडेंड एग्जेम्प्ट है in the hands of unit holders, ठीक है। ये interest dividend rent from REIT ये तो वैसे भी एग्जेम्प्ट होता है in the hands of business trust, ये सिर्फ टैक्सेबल होता है in the hands of unit holders, ठीक है। बट अगर कंपनी ने one one five B W opt नहीं किया है तो ये डिविडेंड यूनिट होल्डर्स और बिजनेस ट्रस्ट दोनों के हाथ में एग्जेम्प्ट हो गया, ठीक है। बिजनेस ट्रस्ट के बारे में आप अगर पढ़ के आना, आपने पढ़ोगे तो आपको रिवाइज हो गया होगा पूरा, नहीं पढ़ोगे तो पढ़ना पड़ेगा, मेरे रिविजन वीडियो से पढ़ लो, याद हो जाएगा पूरा, ठीक है। मेरे हर एक बच्चों को पूरे रेट्स याद है, मैं गारंटी दे सकता हूँ इसकी, ठीक है। Dividend received by REIT from SPV and distributed to unit holders is exempt in the hands of REIT and exempt in the hands of unit holders only if SPV does not exercise option under section one five B double A. Simple सी बात है। देखो रीट के हाथ में हमेशा एग्जेम्प्ट है, पर यूनिट होल्डर के हाथ में एग्जेम्प्ट कब होगा? अगर उनने one one five B W opt नहीं किया। अगर one five B W opt किया है तो हमारे हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। चलो अब रीट की इनकम है रेंटल इनकम टू करोड़ की, ठीक है, एंड शॉर्ट टर्म इनकम है capital gain, short term capital gain one crore का, और इंटरेस्ट इनकम है थ्री करोड़ फ्रॉम ग्रामा लिमिटेड एसपीवी। तो इस केस में क्या होगा, सिंपल सी बात है। देखो REIT enjoys pass through status in case of interest and rental income. Interest और रेंट में उसको पास थ्रू स्टेटस मिलता है, कैपिटल गेन उसके हाथ में टैक्सेबल हो जाएगा रीट के हाथ में। तुमको आता है पूरा बिजनेस ट्रस्ट तो इजी क्वेश्चन है चारों अगले, ठीक है। रीट को डिविडेंड मिला, ठीक है, डिविडेंड में क्या होगा वही बात की हुई है पूरी। देखो आंसर वही है, थ्री फोर और नाइन। क्या पढ़ लेते हैं एक बार। रीट इंजॉय करता है pass through status, status dividend के केस में, ठीक है। डिविडेंड अगर रीट का टैक्सेबल है, नहीं थ्री सिक्स और नाइन ना, six. Dividend is exempt in the hands of Mr. X and Mr. Y only if A Limited does not opt for section one five B double A. Repetitive बात लिखी है पूरी। और nine, tax is deductible by REIT on dividend distributed to Mr. X and Mr. Y only in case A Limited opts for section one five B double A. वही पूरी बात लिखी है जो कंसेप्ट है, बस और कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। अब देखो, Mr. B has been holding ten percent units in REIT, seven point five percent in securitization trust and five percent in investment fund for more than fifteen months. fifteen months के ऊपर हो गया मतलब ट्वेल्व मंथ्स के ऊपर हो गया, मतलब ये लॉस कैरी फॉरवर्ड कर सकता है इन्वेस्टमेंट फंड का, right. The following income were earned by trust fund during the previous year twenty two twenty three. अब देखो इन्वेस्टमेंट फंड में कितना है बेटा, यहाँ फाइव परसेंट है, राइट, हम्म, रीट में टेन परसेंट है और सिक्योरिटाइजेशन ट्रस्ट में कितना है, सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। तो अब तीनों की टैक्सेबिलिटी याद होना चाहिए आपको इसमें, इस क्वेश्चन के लिए। तो इन्वेस्टमेंट फंड के केस में क्या होता है, सारी इनकम टैक्सेबल होती है except PGBP in the hands of unit holders. PGBP income जाती है इन्वेस्टमेंट फंड के हाथ में और बाकी सारी इनकम जाती है किसके हाथ में, यूनिट होल्डर्स के हाथ में। बिजनेस ट्रस्ट के केस में क्या होता है, रीट के केस में interest dividend REIT, sorry interest dividend और रेंट फ्रॉम रीट, ये टैक्सेबल होता है in the hands of unit holders, बाकी जाता है in the hands of REIT. और in case of securitization trust के केस में होता है all income taxable in the hands of unit holders, ठीक है। तो देखो यहाँ पे बिजनेस इनकम छोड़ दो, बची हुई अदर इनकम फाइव परसेंट आएगी किसके हाथ में, यूनिट होल्डर के हाथ में। यहाँ पे अपने को यूनिट होल्डर की इनकम निकालनी है, अगर उसकी इन सब के अलावा टू सेवेंटी कैपिटल गेन है तो देखो फाइव परसेंट यहाँ से आएगा टेन थाउजेंड, और ये लॉस जो है ये भी आएगा long term capital loss, unit holder खुद कैरी फॉरवर्ड करेगा सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड, ठीक है। रीट के केस में रेंट इनकम यूनिट होल्डर के हाथ में टेन परसेंट और इंटरेस्ट इनकम, ठीक है, अदर इनकम ये नहीं आएगी यूनिट होल्डर के हाथ में क्योंकि इंटरेस्ट डिविडेंड और रेंट फ्रॉम रीट आता है बस, ठीक है। और इस केस में सारी इनकम आएगी किसके हाथ में, यूनिट होल्डर के हाथ में, तो इसका सेवन पॉइंट फाइव परसेंट। तो देखो रेंट का टेन परसेंट वन लाख, इंटरेस्ट का ten percent eighty thousand, L T C G two seventy, ये I F O S ten thousand, इसका पी जी पी सिक्स लाख का seven point five percent forty five thousand और लॉस सिक्सटी टू फाइव हंड्रेड का कितना हुआ four forty two five hundred, right. देखो आंसर इजी, ठीक है। Section forty, question 47, ABC and company and PQR company are two NR entities based in country A and country P respectively. Both the entities own and operate an electronic facility through which they effect online sale of organic products manufactured by them. Details of their receipts from such sale during the previous year 2023 are ABC and company country A, ABC PQR and company country P. देखो इंडिया में सेल कितनी है 138 लाख, बाहर सेल कितनी है 285 और 377। बट जो बाहर सेल हुई है उसमें से इंडिया का आईपी एड्रेस कितना यूज हुआ है 63 लाख में और 73 लाख में। अब देखो 138 प्लस 63 लाख कितना हुआ 201 लाख, और 126 प्लस 73 लाख हुआ 199 लाख। कहाँ पे एप्लीकेबल होगा इक्वलाइजेशन लेवी? यहाँ पे। क्यों? क्योंकि ई कॉमर्स ऑपरेटर का, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म का 2 करोड़ के ऊपर है, तो एबीसी एंड कंपनी केस में इक्वलाइजेशन लेवी लग जाएगा। देखो equalisation levy is attracted in the hands of ABC and company and but not PQR and company. Easy question, ठीक है। देखो राजेश है रेसिडेंट इंडियन, एम्प्लॉय है मैसर्स एबीसी लिमिटेड का बैंगलोर, सैलरी के अलावा उसकी इंटरेस्ट फ्रॉम एफडी है, मतलब बिजनेस की इनकम नहीं है। M S P Q R Inc a foreign company not having P in India whose gross receipts are equivalent to 1.8 crores rendered online advertisement services to Mr. Rajesh, for which Mr. Rajesh made a payment of one of 2 lakh rupees. ठीक है, अब देखो P Q R Inc foreign company है जिनका पी नहीं है इंडिया में, इनके हाथ में इक्वलाइजेशन लेवी लगने वाला है क्या? नहीं, क्योंकि 2 करोड़ से कम है इनका रिसीट्स, क्योंकि रिसीट्स इनका 2 करोड़ से कम है। अब राजेश के हाथ में, राजेश ने 1 लाख से ऊपर पेमेंट किया है तो इक्वलाइजेशन लेवी लग सकता है, बट राजेश की इनकम कौन सी कौन सी है? सैलरी और इंटरेस्ट फ्रॉम एफडी, मतलब इसकी बिजनेस इनकम नहीं है, मतलब इसने पेमेंट बिजनेस के लिए नहीं किया है, तो इसलिए इसको इक्वलाइजेशन लेवी नहीं लगेगा। The transaction is not subject to equalisation levy. Simple. देखो ये खेलता है यहाँ पे तुम्हारे साथ पूरा, ठीक है। चलो last two questions. A Limited is Singapore company which owns and operates an electronic platform for provision of services. B Limited is a Malaysian company जिसका पोएम मलेशिया में है, which provides online advertisement services. The gross receipts from such services to persons resident in India may be taken at 3 crores in the financial year 2023 for A Limited and B Limited both. दोनों का 3 करोड़ मतलब 2 करोड़ के ऊपर है। A Limited does not have P in India, branch in India नहीं है एक ही, बट B की ब्रांच है मुंबई में and online advertisement services are effectively connected to the branch. मतलब देखो B के हाथ में तो कुछ भी नहीं लगने वाला इक्वलाइजेशन लेवी, ठीक है। Mister X, a citizen and resident of India, has availed services from A and B Limited for purpose of business in India. An amount payable to A Limited and B Limited is rupees 1 lakh and 12 lakh respectively. Would equalization levy be attracted in the respect of same? तो देखो पहली बात, B के हाथ में तो कुछ भी नहीं लगने वाला, ठीक है, A के हाथ में, ठीक है, ए को जो उन्हें सर्विस पेमेंट किया 1 लाख का, ए के हाथ में क्या लगेगा? ए के केस में इनका इंडिया में पी नहीं है और ये 2 करोड़ के ऊपर क्या कर रहे हैं, एक इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म ऑपरेट कर रहे हैं, 2 करोड़ के ऊपर रिसीट्स हैं इनकी, तो इनके हाथ में क्या लग जाएगा? इक्वलाइजेशन लेवी। इनके हाथ में क्या लग जाएगा? Equalisation levy 2% in case of hands of A limited. Simple, ठीक है, वेरी सिंपल क्वेश्चन, मतलब तुम बहुत इजीली कर सकते हो क्वेश्चन, ठीक है। Mister X, a foreign national and citizen of USA working with M Inc, a US based company, came to India during previous year 2023 for rendering services on behalf of employer. He wishes to claim his salary income earned during his stay in India as exempt. Which of the following is not a condition to be fulfilled to claim such remuneration as exempt income under Income Tax Act 1961? तो ये तो exempt income का तुमको याद नहीं होगा, देखो अगर आता हूँ याद। Remuneration received for services rendered in India by foreign national employed by foreign enterprise, ठीक है। ये exempt कब होगा? कंडीशन क्या है? Foreign enterprise is not engaged in any business or trade in India. The employee stay in India does not exceed 90 days, ठीक है, and remuneration is not liable to deducted from income of employer chargeable under the Income Tax Act, ठीक है। तो देखो ये तीन कंडीशन तो वहाँ लिखी होगी, ठीक है। इसके अलावा फोर्थ कंडीशन एक और लिखी है, Mister X should not be engaged in any trade or business in India. ये कंडीशन है क्या उसकी? नहीं है। यहाँ पूछा क्या है? Which of the following is not a condition, ठीक है। तो क्या होगा answer? B will be answer, ठीक है। तो एग्जैक्टली बेटा अपन ने एक घंटे के अंदर खत्म कर लिया इसको, एग्जैक्टली एक घंटे में, एक घंटे से कम में ही कर लिया सारे 50 MCQs। इससे ज़्यादा इफेक्टिवली आपको कोई भी रिवाइज नहीं करा सकता इसको, ठीक है। इसी तरह हम लोग केस सिनेरियोज भी बहुत कम टाइम में कर लेंगे। 25 केस सिनेरियोज मुझे लगता है लेस देन 3 आवर्स में कर लेंगे अपन, 3 टू 3.5 आवर्स, उससे ऊपर नहीं करेंगे। 3 आवर्स में करा के दूंगा मैं पूरे तुमको, ठीक है। Done. Okay guys, I am feeling super happy to be able to complete it in less than 1 hour. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है एंड आई होप ये वीडियो, मतलब मेरे चेहरे पे आप खुशी देख सकते हो, एंड आई होप ये वीडियो आपके लिए भी इतना ही इफेक्टिव रहे जितना मुझे इफेक्टिव लगा है, मतलब जितना मुझे मजा आया पढ़ाने में, आपको मजा आया करने में, ठीक है। अब इसमें अपने मोस्टली जो भी कंसेप्ट कवर्ड थे, 20-30 कंसेप्ट रिवाइज हो गए, ठीक है। केस सिनेरियोज में और ज़्यादा कंसेप्ट रिवाइज होंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है, ये वीडियो अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करना है, ठीक है। Okay, so thank you so much guys, I hope you like the video. पसंद आया तो लाइक करना और प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना कैसा लगा, पक्का बताओगे, ठीक है। Done. Okay guys, thank you so much, see you, bye bye, मिलते हैं। और आपको अगर ये फाइल चाहिए जिसमें हमने सॉल्यूशंस किए हैं, सॉल्यूशंस मार्क किए हैं, तो ये फाइल आपको मिलेगी मेरे Telegram channel पे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में है, या फिर आप सर्च कर सकते हो टेलीग्राम पे CA Yash Khandelwal, you will find it. तो वहाँ से आप ये फाइल डाउनलोड कर सकते हो, आपके लिए बनाई है, डाउनलोड कर लो, ठीक है।